हे गाइस, आज की न्यू वीडियो में न्यू अपडेट्स इंफॉर्मेशन Australia के रिगार्डिंग लेकर आ चुके हैं आपके लिए। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपको मैं बता दूं, काफ़ी स्टेट्स के जो international students को रिटर्न करवाने वाला प्लान है उसके रिगार्डिंग इंफॉर्मेशन अपडेट आपके साथ मैं शेयर करूंगा। और एक लास्ट में आपके साथ मैं border pass, border travel pass share करने वाला हूं, उसको ज़रूर देख लेना, ठीक है। और भी कुछ न्यू अपडेट्स इन्फॉर्मेशन है इंटरनेशनल बॉर्डर्स के रिगार्डिंग, ट्रैवल के रिगार्डिंग, वो भी चेक कर लेना। और वीडियो को करते हैं स्टार्ट, और चैनल को जिन्होंने सब्सक्राइब नहीं किया तो कर देना। जो फर्स्ट अपडेट है उसकी बात करें तो good news from my home state of Victoria today. जैसे न्यू साउथ वेल में उन्होंने कहा था without quarantine international students New South Wales में ट्रैवल कर पाएंगे दिसंबर से, ठीक है। वैसे ही विक्टोरिया ने कर दिया कि विक्टोरिया ने भी कह दिया क्वारंटाइन की जो फुली वैक्सीनेटेड स्टूडेंट्स होंगे उनके लिए कोई क्वारंटाइन वगैरह नहीं होगा, वो न्यू विक्टोरिया में आएंगे और अपने जो घर वगैरह है वहाँ चलेंगे और कैंपस में स्टडी अपनी जो है कंटिन्यू कर पाएंगे। और जो नेक्स्ट है यही है, vaccinated foreign student given green light to skip quarantine in Victoria, ठीक है। गवर्नमेंट के द्वारा उनको ग्रीन लाइट मिल चुकी है। और अब बात कर लें न्यू साउथ वेल का, तो आपको पता ही है जैसे, ठीक है, न्यू साउथ वेल का कोई क्वारंटाइन वगैरह नहीं होगा international students के लिए जो टीजीए अप्रूव्ड वैक्सीन से वैक्सीनेटेड होंगे। अब बात करते हैं वेस्टर्न Australia की, ठीक है। वेस्टर्न Australia ने कहा कि जो उनका international students को रिटर्न करवाने वाला है फर्स्ट सेमेस्टर ऑफ 2022 में, ठीक है, आ, जब उनकी स्टेट 80% डबल vaccination rate achieve कर लेगी तो वो फुली वैक्सीनेटेड international students को रिटर्न करवाएंगे, ठीक है। बस उनके पास दो चीज़ें, टीजीए अप्रूव्ड वैक्सीन लगी होनी चाहिए एंड जी टू जी पास होना चाहिए इंटरनेशनल स्टूडेंट के पास, वो ट्रैवल कर पाएगा वेस्टर्न Australia में। और साउथ Australia की बात करें तो साउथ Australia ने भी कहा कि वो वेलकम करेंगे fully vaccinated international student with no requirement for quarantining जब साउथ Australia में 90% वैक्सीनेशन हो जाएगी। और उन्होंने एक्सपेक्ट किया ये जो 90% वैक्सीनेशन है, फुली वैक्सीनेशन, ठीक है, ये दिसंबर के 2021 दिसंबर के लास्ट तक हो जाएगी। मतलब साउथ Australia का international students का ट्रैवल जैन के स्टार्टिंग में 2022 में स्टार्ट हो जाएगा। और जो नेक्स्ट है क्वींसलैंड की बात करें तो क्वींसलैंड ने कहा है उनका जो वैक्सीनेशन रेट है वो बहुत ही लो है, ठीक है, और इसलिए जो international students हैं क्वींसलैंड में रिटर्न करेंगे उनके लिए जो है उनका क्वारंटाइन करना पड़ेगा under the Queensland student arrival plan from Jan 2022 से, ठीक है। 250 international students 2 वीक्स में क्वींसलैंड में आया करेंगे। और मेडिकल साइंस वालों को और जो फेस टू फेस लर्निंग है उन स्टूडेंट्स को प्रायोरिटी दी जाएगी, फर्स्टली वो रिटर्न होंगे। और जो नॉर्थन टेरेटरी है उसकी बात करें तो नॉर्थन टेरेटरी ने गवर्नमेंट को अपना प्लान जो है दे दिया इंटरनेशनल स्टूडेंट्स को रिटर्न करवाने वाला फेडरल गवर्नमेंट को। जे ये अप्रूव्ड हो जाता है तो 180 स्टूडेंट्स, ठीक है, by one to two flights into Darwin in January 2022 में जो आएंगी, ठीक है, इंटरनेशनल स्टूडेंट नॉर्थन टेरेटरी में भी फिर रिटर्न करेंगे इस फेडरल गवर्नमेंट प्लान को अप्रूव्ड करती है तो। और जो नेक्स्ट है इसमें इंडिया और कनाडा के स्टूडेंट्स भी होंगे, ठीक है, जो रिटर्न करेंगे। बाकी तो होंगी पाकिस्तान, नेपाल, श्रीलंका, बांग्लादेश। और फैम नेक्स्ट बात करें तो जो न्यूजीलैंड में फैमिली स्टक है वो अपनी चार्टर फ्लाइट्स बुक कर रही हैं Australia आने के लिए। और जो बॉर्डर travel permit की बात कर रही थी, एक स्टूडेंट्स ने इसके लिए अप्लाई किया था, ठीक है, उसको मिल चुका है। अब वो पूछ रहा था कि भाई इसके साथ ट्रैवल कर पाएंगे या नहीं, और किसी ने भी अप्लाई किया है ये, ठीक है, बॉर्डर travel permit. अभी इसका कोई वो नहीं है, मतलब कंफर्म नहीं है कि जिनके पास ये होगा स्टूडेंट के पास वो ट्रैवल कर पाएंगे। इसमें डेट ऑफ ट्रैवल भी आ रही है थर्टी दिसंबर ट्वेंटी ट्वेंटी वन आ रही है, ठीक है। और ये फोर्टीन डेज़ के लिए वैलिड होगा जब आपकी ट्रैवल डेट है, उसके बाद एक बार ही अपनी जो एंट्री है Australia में हो पाएगी इसके साथ, ठीक है। इसका भी कोई कंफर्म नहीं है, इसके रिगार्डिंग कोई भी कंफर्म आती है ये विक्टोरिया स्टेट के लिए बॉर्डर travel permit तो आपके साथ मैं ज़रूर शेयर करूंगा, ठीक है। ये भी स्टूडेंट्स ने ही अप्लाई किया था। और यही थी आज की वीडियो। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कर देना। काफ़ी भाइयों ने हमारे उन्हें चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि आपको न्यू अपडेट्स इन्फॉर्मेशन Australia के रिगार्डिंग मिलती रहती है।